विजुपी विधायक रामिश्वर्शर्मा का बयान सामने आया है रामिश्वर्शर्मा का कहना है कि चुनाव में हार और डर के कारण और राजनीतिक विद्वेश की चलते सरकार कारवाही कर रही है जूटे और फर्जी आरोप लगाकर प्रिशासनी का अमले का दुरूपयोग हो रहा है उन्होंने इट एंट रिंग होटाले की जाज पर सवाल उठाते हुए कहा कि सौद दिन के अंदर सरकार ने आखिर क्यों जास नहीं की और अब आईकर चापों के बाद ही कारवाही क्यों हो रही है प्रदेश की जनता कॉंग्रेस की सरकार से दुखी है कॉंग्रेस जो है चुनाव हार के डर के कारण और राजिनिटी विद्वेश के कारण छूटे और फरजी आरोप सड़यंतर के बना कर वो मद्द प्रदेश के प्रसाशनिक अमले का दुरुपयोग कर रही है कांग्रेस को सो दिन में सो उपलब्दी बताने का अफसर था अगर भारती जन्ता पार्टी की सरकार उसको कही माहिने में गलत लगती थी तो सो दिन में ये जाच सो का दम भी क्यों नहीं चली आप ये जाच तो के वर इसली चल रही है जब खुद पर आच आ गई तो आप जाच की बात करने लगी मद्द प्रदेश की जन्ता सिवराज सिंग चुहान जी की सरकार से खुश थी आज की सरकार से मद्द प्रदेश की जन्ता दुखी कॉंग्रेस के वरिष्ट नेता सुरेश पचोरी का बया